इस वीडियो में हम लोग वही प्रश्नों को कवर करेंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये वायरल प्रश्न है। तो देखिए ये सारे प्रश्न अगर पढ़ लीजिएगा तो आपके बोर्ड एग्जाम बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो पूरी तरीके से वीडियो को देख लीजिएगा क्योंकि 100 प्रश्न में से आपको जो है यहाँ से 50 प्रतिशत क्वेश्चन आपको पूछ दिया जाएगा जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाला होगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए सबसे पहला प्रश्न को देखते हैं। अगर आप लोग को इसका आंसर पता है तो आप लोग कॉमेंट सेक्शन में फटाफट से जवाब देते जाइएगा और नहीं तो मैं आप लोग को बताते जा रहा हूँ। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन नहीं है। तो यहाँ पर देख लीजिए फटाफट से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या ए नंबर नहीं साहित्य करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना कब की थी, मतलब स्थापना हुई यानी किसने की थी। तो फटाफट से आप लोग को बोलने, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या डी नंबर यानी विलियम जोन्स ने की थी, करेक्ट आंसर डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि भारतीय पुरातत्व का पिता किसे कहा जाता है। तो भारतीय पुरातत्व का जो पिता कहा जाता है वो किसको कहा जाता था, इसका राइट आंसर क्या होगा, तो बी नंबर, बी नंबर क्या होगा यानी अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरी तरीके से देख लीजिएगा। अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जीवक वैद्य किस वंश के काल में था। तो जीवक वैद्य किस वंश के काल में था, तो यहाँ पर जो हमारा चौथा नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो सी नंबर, सी नंबर क्या हर्यक वंश करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अपने स्वयं के खर्चे से सुदर्शन झील की मरम्मत किसने कराई थी। काफी इंपॉर्टेंट है, स्टार पॉइंट वाले क्वेश्चन है। तो यहाँ पर पांच नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी नंबर यानी रुद्रदमन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, छह नंबर कह रहा है कि किसके अभिलेख में भूमिदान का उल्लेख मिलता है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो सिक्स नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी नंबर यानी प्रभावती गुप्त करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए जितने भी सारे प्रश्न को पढ़ने वाले बिल्कुल ये सिलेक्टिव प्रश्न है और ये आपके बोर्ड एग्जाम में जो है आने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखिए। अब यहाँ पर देखिए सात नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि मौर्य कला में, मौर्य कला का निम्न में से कौन सर्वाधिक महत्वपूर्ण नमूना है। तो काफी इंपॉर्टेंट है। तो सात नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, स्तंभ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगर आप लोग ये सारे प्रश्नों को पढ़ लेंगे तो आप लोग को जो है बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी एग्जाम में, क्योंकि चार फरवरी में आप लोग का हिस्ट्री का एग्जाम है, पूरी तरीके से पढ़ लीजिएगा चार फरवरी के लिए। अब यहाँ देखिए क्या बोला जा रहा है कि कैटिले की कीर्ति है, तो कैटिले की कीर्ति कौन सी, तो यहाँ पर देखिए फटाफट से तो आठ नंबर का right answer B number अर्थशास्त्र करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि मेघ मेगस्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर यानी क्या होगा, मौर्य यानी चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मौर्य काल के टकसाल का प्रधान कौन था। तो यहाँ पर दस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलेगा। तो दस नंबर का राइट आंसर डी नंबर यानी लक्षण अध्यक्ष करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि वज्जी को सामाजिक ग्रंथों में कहा जाता है, तो क्या कहा गया, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, बी नंबर नहीं क्या होगा, गणतंत्र कहा गया, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कहेगा कनिष्क का राजरोहण कब हुआ था। तो कनिष्क का राजरोहण कब हुआ था, तो यहाँ पर बारह का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलेगा। तो बी नंबर, बी नंबर क्या अठहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह को। तेरह नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अम्ब अंबालिका किसकी पत्नियां थी। तो अम्ब अंबालिका जो थी वो किसकी पत्नियां थी, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, तो बी नंबर नहीं विचित्र वीर्य करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए, अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान थी। तो महर्षि व्यास द्वारा उत्पन्न संतान कौन सी थी? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर। डी नंबर क्या होगा? ये सभी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जा रहा है कि महाभारत के संदर्भ में, सॉरी महाभारत किस पूर्व में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है? तो पंद्रह नंबर का राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर। सी नंबर क्या होगा? नहीं शांतिपूर्वक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। सोलह नंबर कह रहा है कि ऋग्वैदिक कालीन लोग किसकी पूजा करते थे? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका सोलह नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बी नंबर। बी नंबर क्या होगा? प्रकृति करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सारे प्रश्न आप लोग के लिए सिलेक्टिव करके सेलेक्ट करके लिया गया है, तो पूरी तरीके से बने रहिएगा, देख लीजिएगा पूरी तरीके से, ठीक है। अब यह देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि सांची स्तूप को संरक्षित रहने रखने में अहम भूमिका थी, तो किसकी अहम, अहम, अहम भूमिका थी? तो यहाँ पर सत्रह का राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर नहीं, इनमें से सभी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखना है। कह रहा है कि निम्न में से गौतम बुद्ध के शिष्य थे, तो निम्न में से गौतम बुद्ध के शिष्य कौन थे? तो यहाँ पर देखिए अठारह नंबर का, तो अठारह का राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर। डी नंबर क्या होगा? यानी इनमें से सभी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा, नाथ मुनि का संबंध है, नाथ मुनि का संबंध किससे है? तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर डी नंबर होगा, डी नंबर वैष्णव धर्म से है, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि श्वेतांबर और एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो बीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर। डी नंबर क्या होगा? नहीं जैन धर्म करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं आगे आगे क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो बुद्ध बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो फटाफट से बोलेगा। तो इक्कीस नंबर का right answer B number, B number क्या होगा? सिद्धार्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो यहाँ पर बाईस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर नहीं महावीर स्वामी करेक्ट हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महावीर स्वामी की पुत्री अनुजा प्रियदर्शना का विवाह किसके साथ हुआ था? तो यहाँ पर तेईस का राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर जामिल के साथ हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यहाँ पर right answer B number Bhimrao Ambedkar को करेक्ट आंसर बी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि लॉर्ड माउंटबेटन ने वायसराय के रूप में पद ग्रहण किया था, कब किया था? तो पच्चीस नंबर का correct answer A number, A number क्या होगा? यानी चौबीस मार्च। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी चौबीस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि कैबिनेट मिशन के सदस्य थे, तो कैबिनेट मिशन के सदस्य कौन थे? तो फटाफट से बोलेगा छब्बीस नंबर का, तो छब्बीस नंबर का right answer D number, D number क्या होगा? ए बी, क्या होगा? अलेक्जेंडर कनिंघम, सॉरी क्या होगा? कैबिनेट मिशन के सदस्य जो ए बी सदस्य थे, यानी इनमें से सभी होगा, ठीक है। राइट आंसर यानी छब्बीस का क्या होगा? डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए तो पैथिक लॉरेंस जो थे वो यानी अध्यक्ष थे, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जाएगा, निम्न में से कौन महिला भारतीय संविधान सभा की सदस्य थी?
तो सत्ताईस नंबर का राइट आंसर क्या डी नंबर यानी इनमें से सभी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारतीय संविधान कब लागू किया गया था? तो भारतीय संविधान जो लागू किया था कब किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अट्ठाईस नंबर का डी नंबर यानी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोले उनतीस नंबर का बी नंबर यानी उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, किसने की थी? तो तीस नंबर का यहाँ पर राइट आंसर क्या बी नंबर, बी नंबर क्या होगा? उमेश चंद्र बनर्जी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? इसका राइट आंसर क्या बी नंबर यानी उन्नीस सौ छह में हुई थी, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को जब भारत स्वतंत्र हुआ था उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री यानी पार्टी किस सरकार मतलब कौन सी सरकार थी, फटाफट से बोलेगा। तो यहाँ पर राइट आंसर का बत्तीस नंबर का तो ए नंबर यानी लेबर पार्टी की थी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोलेगा कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब बना? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बोलेगा। तो तैंतीस नंबर का राइट आंसर बी नंबर का अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो यहाँ पर चौंतीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर, डी नंबर में क्या होगा यानी बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखिए, कह रहे कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना यानी उन्नीस सौ उनचालीस में हुई थी, तो किसने की थी? तो यहाँ पर पैंतीस का राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर, सी सुभाष चंद्र बोस ने की थी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर, डी नंबर क्या होगा यानी इनमें से सभी करेक्ट आंसर हो जाएगा, सॉरी ए और सी दोनों करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यानी मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू दोनों किए थे, ठीक है। सॉरी बी और सी होगा, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? मोतीलाल नेहरू और यानी आर सी, यहाँ क्या होगा C R Das correct answer हो जाएगा, ठीक है, छत्तीस नंबर का। ओके चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि हाँ यहाँ पर देखें 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो 1920 में जो आंदोलन हुआ था कौन सा आंदोलन हुआ था? इसका राइट आंसर बी नंबर का असहयोग आंदोलन हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला कह रहा है, फटाफट से देखना आप लोग को। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोले, फटाफट से आप लोग को देखना है और जवाब भी देते जाना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष आरंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ था, करेक्ट आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महात्मा गांधी के बचपन का क्या नाम था? तो चालीस नंबर का यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलना है आप लोगों को और जवाब तेजी से देना है। तो बी नंबर होगा, B number Manu correct answer हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण गांधी जी किसके अनुरोध पर गए थे? तो इकतालीस नंबर का यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर, डी नंबर में क्या होगा यानी राजकुमार शुक्ल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि चौरी चौरा कांड कब हुआ था? चौरी चौरा कांड जो हुआ था यानी कहीं पर रहता है पाँच फरवरी, कहीं पर रहता है चार फरवरी। अगर चार फरवरी रहेगा तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा यानी चार से पाँच करेक्ट आंसर होता है, तो यहाँ पर राइट आंसर ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए तो कब आए थे? तो यहाँ पर तैंतालीस नंबर का राइट आंसर जो हो जाएगा हमारे जल्दी से आप लोगों को बताने हैं। चले बहुत बढ़िया, तो इसका राइट आंसर यानी सी नंबर का उन्नीस सौ पंद्रह करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाए, जा रहा है, कह रहे कि गेटवे ऑफ इंडिया की यानी गेटवे ऑफ इंडिया जो है किस शैली का उदाहरण है? तो फटाफट से आप लोग चौवालीस नंबर का जवाब देने। तो चौवालीस नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फटाफट से बोलना है, क्या होगा? यानी इंडो सार्सनिक शैली के उदाहरण है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ था? तो यहाँ पर पैंतालीस नंबर का राइट आंसर सी नंबर उन्नीस सौ इकतीस में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि वास्को डी गामा किस सन में भारत पहुंचा? तो यहाँ पर क्या हुआ, यानी छियालीस का जल्दी से आप लोगों को बताने हैं, ए नंबर यानी बीस मई, क्या होगा, बीस मई चौदह सौ अंठानवे में आया था, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब हुई थी? तो यहाँ पर सैंतालीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा, बी नंबर, बी नंबर में क्या हो जाएगा, यानी अठारह सौ बहत्तर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था? तो फटाफट से बोलेगा तो पंद्रह सौ दस ईस्वी में किया था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी, कब की गई थी? तो राइट आंसर जो होगा डी नंबर यानी यानी उन्नीस सौ ग्यारह में की गई थी, ठीक है जी। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जा रहा है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख नेता थी कौन थी? तो फटाफट से बोलेगा तो पचास नंबर का राइट आंसर डी नंबर का यानी वीर कुंवर सिंह करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पर इक्यावन का करेक्ट आंसर क्या सी नंबर यानी बेगम हजरत महल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा, रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा नहीं कहाँ पर हुआ था, बावन नंबर का, तो बी नंबर काशी में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहे हैं कि दक्षिण भारत में आ, किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो तिरपन नंबर का यहाँ पर राइट आंसर क्या हुआ, डी नंबर, डी नंबर क्या हुआ, इनमें से सभी जगह पर हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरी तरीके से देख रहे देख लीजिएगा। और यहाँ पर आप लोगों को बहुत जो है फिफ्टी प्रतिशत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। अब यहाँ देखिए क्या बोलेगा, झोकन बाग हत्याकांड आठ जून को कहाँ पर हुआ था? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा जल्दी से बोलेगा तो ए नंबर, ए नंबर में क्या है, झांसी में हुआ था, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसने प्रदान की थी? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा पचपन नंबर का, तो पचपन का राइट आंसर सी नंबर का सिराजुद्दौला ने, सॉरी शाह आलम द्वितीय ने किया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहे कि अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो यहाँ पर छप्पन नंबर का राइट आंसर क्या होगा, सी नंबर बंगाल में किया गया था, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जाएगा, इस English English East India Company की शुरुआत यानी स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बोलेगा तो ए नंबर यानी सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, इतना ईजी है बट फिर भी पूछे जाते हैं। अब देखिए उलगुलान विद्रोह का नेता कौन था? तो यहाँ पर राइट आंसर अंठावन का क्या होगा, डी नंबर, डी नंबर क्या होगा, बिरसा मुंडा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि फ्रांसीसी बुकानन के विवरणों से किस जनजाति के बारे में पता चलता है? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, तो बी नंबर, बी नंबर क्या होगा, संथाल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि किताबुल हिंद अथवा तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो साठ नंबर राइट आंसर क्या ए नंबर अलबरूनी का मिलता है, ठीक है।
चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो जहांगीर के दरबार में आया था, राइट आंसर बी नंबर होगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न को, कह रहे कि यात्रियों का राजकुमार किसे कहा जाता है? तो यात्रियों का राजकुमार जो कहा था ह्वेन सांग को कहा था, राइट आंसर बी नंबर होगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री भारत आया था? तो तिरसठ का राइट आंसर क्या होगा? तो डी नंबर, डी नंबर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि इब्न बतूता किस मुगल किस सॉरी किस सुल्तान के शासनकाल में भारत आया था? तो यहाँ पर चौंसठ का राइट आंसर ए नंबर मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? तो यहाँ पर देखिए फटाफट से बोलेगा तो पैंसठ नंबर का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलेगा बी नंबर। बी नंबर में क्या होगा? यानी मार्को पोलो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि किताबुल किताबुल रेला में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है? तो फटाफट से आप लोगों को बताने हैं क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। छियासठ का राइट आंसर क्या होगा? यानी सी नंबर, यानी इब्न बतूता करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोलेगा। कह रहा है कि कबीर शिष्य थे, किसके शिष्य थे? तो सही का राइट आंसर क्या होगा? रामानंद के शिष्य थे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि बंगाल के प्रसिद्ध संत थे तो कौन थे? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलना है अड़सठ नंबर का। तो अड़सठ का right answer A number Chaitanya Mahaprabhu correct answer हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहे कि सुल्तानुल हिंद किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? ए नंबर नहीं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहे हैं कि निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ है? तो यहाँ पर सत्तर नंबर का राइट आंसर क्या होगा? ए नंबर नहीं दिल्ली करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जा रहा है। कि शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का संबंध किस सूफी संप्रदाय से है? तो यहाँ पर इकहत्तर का करेक्ट आंसर क्या ए नंबर नहीं चिश्ती करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि शंकराचार्य मत है, शंकराचार्य का मत है तो कौन सा मत है? तो राइट आंसर क्या होगा? बी नंबर यानी अद्वैतवाद, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। पाहन पूजा हरि मिले किसकी काव्य पंक्ति है? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर तिहत्तर का क्या होगा? बी नंबर यानी कबीर की है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न को देखेंगे क्या बोला जाएगा कि निम्न में से आ, महिला रहस्यवादी संत थी। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? चौहत्तर नंबर का, तो सी नंबर, सी नंबर क्या रबिया करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि महाराष्ट्र के संत कौन थे? तो पचहत्तर का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बताने आप लोग को डी नंबर, डी नंबर में क्या होगा? इनमें से सभी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि शाहजहां की पुत्री ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की अजम, अजमेर स्थित दरगाह का वर्णन किया, तो किसने किया था? फटाफट से बोले छिहत्तर नंबर का, तो ए नंबर होगा, यानी क्या होगा? जहां आरा ने किया था, ठीक है। अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा। विष्णु को अपना पति मानती थी, कौन मानती थी विष्णु को अपना पति? तो राइट आंसर <coughs> तो फटाफट से आप लोग को जवाब दें। तो यहाँ पर क्या होगा? छिहत्तर का बी नंबर नहीं, क्या होगा? अंडाल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या अठहत्तर नंबर का ए नंबर का, ए नंबर में क्या है? हम्पी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि तेनालीराम का संबंध किस राजवंश से है? तो यहाँ पर हमारा अस्सी का करेक्ट आंसर क्या हो? जल्दी से आप लोग को जवाब देना है। सॉरी नवासी नंबर का ए नंबर नहीं, विजयनगर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न अस्सी नंबर क्या बोला गोपुरम से संबंध यानी आप क्या समझते हैं? तो एक क्या था यानी मंदिर के प्रवेश द्वार था। करेक्ट आंसर क्या होगा? यानी ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न देखिए क्या बोला जाएगा, विजयनगर के ध्वंस के पश्चात इनकी पहचान की गई थी तो किससे की गई थी? तो हम्पी के नाम से। राइट आंसर क्या होगा? यानी ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो राइट आंसर यानी यमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि मुगल प्रशासन में जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पर तिरासी का करेक्ट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलने आप लोग को, सी नंबर, सी नंबर क्या होगा? यानी सरकार करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा, औरंगजेब ने अपने जीवन का अंतिम भाग बिताया तो कहाँ पर बिताया था? तो यहाँ पर चौरासी का करेक्ट आंसर क्या सी नंबर, सी नंबर के दक्षिण भारत में बिताया था, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न को देखते हैं क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मुमताज महल किसकी पुत्री थी? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? आसफ खां की पुत्री थी, करेक्ट आंसर ए नंबर होगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है कि अकबर ने, अकबर के समय राजकुमारों को अधिकतम कितने मनसबदार बनाया गया था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से देखिएगा, छियासी का राइट आंसर डी नंबर लगभग बारह हज़ार करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा कि किस अंग्रेज को बंगाल का टाइगर कहा जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? बी नंबर यानी लॉर्ड कैनिंग को, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि सहायक संधि का प्रणेता कौन था? तो सहायक संधि का प्रणेता कौन था? तो अठासी का राइट आंसर क्या होगा? तो ए नंबर यानी डलहौजी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि कॉर्नवालिस कोड बन, किस वर्ष बना? तो फटाफट से बोलेगा, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? नवासी नंबर का डी नंबर, डी नंबर क्या होगा? यानी 1905 में कॉर्नवालिस कोड बना था। सॉरी यहाँ पर क्या होगा? डी नंबर नहीं होगा, यानी सत्रह सौ तिरानवे, सॉरी बी नंबर होगा, ओके जी। नवासी नंबर का क्या होगा? बी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जाएगा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का पहला सिपाही कौन था? तो फटाफट से आप लोग को जवाब देना है। तो यहाँ पर right answer Mangal Pandey correct answer C number होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहे हैं कि कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता कौन था? तो फटाफट से बोलेगा, तो इक्यानवे का राइट आंसर क्या ए नंबर नहीं खान बहादुर खान, क्या होगा? यानी सॉरी यहाँ पर क्या होगा? कानपुर में, कानपुर में तो यानी खान बहादुर खान राइट आंसर क्या होगा? तो ए नंबर ही होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अठारह सौ बिरासी ईस्वी में शिक्षा पर हंटर कमीशन की नियुक्ति किसने की थी? तो बिरानवे का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलेगा, तो बी नंबर यानी लॉर्ड कर्जन ने की थी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि पटना कॉलेज पटना का बिल्डिंग किस यूरोपीय कंपनी को पहले यूरोपीय कंपनी का पहले गोदाम था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलेगा, तो D number Dutch correct answer हो जाएगा, ठीक है जी। चलिए अब देखेंगे आगे की। अब यहाँ देखिए अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि अखिल भारतीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पर चौरानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलेगा, तो चौरानवे का राइट आंसर ए नंबर नहीं दादा भाई यानी नेहरू जी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि बनर्जी कांग्रेस बनर्जी अंग्रेज ने बंगाल का विभाजन किस वर्ष किया था? तो फटाफट से बोलेगा। तो यहाँ पर जो हमारा पंचानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बी नंबर बी नंबर क्या है? नहीं उन्नीस सौ पाँच में हुआ था, ठीक है। तो ये बनर्जी, ये बंगाल का विभाजन होना चाहिए, यहाँ पर ये यानी गलत हो जाएगा, ठीक है। बंगाल का विभाजन कब कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में होता, ठीक है जी। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। मेरी आवाज़ भी शायद चेंज हो गया ना, पता नहीं क्यों। चलिए तो यहाँ देखिए दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो यहाँ पर राइट आंसर फटाफट से देखिएगा। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का, डी नंबर क्या है? जवाहरलाल नेहरू करेक्ट आंसर हो जाएगा। सॉरी यहाँ पर छियानवे का राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर नहीं होगा। दिल्ली चलो का नारा जो दिया था वो महात्मा गांधी ने नहीं दिया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? यानी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, ठीक है। चलिए अब मैं आप लोग को लास्ट में बताने वाला हूं कि सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ कैसे डाउनलोड करेंगे, कैसे पढ़ेंगे, वो चीज़ बताऊंगा मैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? तो यहाँ पर यानी क्या होगा? संतानवे का राइट आंसर का बी नंबर, बी नंबर में क्या होगा? लियाकत अली करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। कह रहा है कि उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी के आंदोलन के दौरान आज़ाद दस्ता का गठन किसने किया था? तो अंठानवे का राइट आंसर क्या होगा? बी नंबर, बी नंबर का महात्मा गांधी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न निन्यानवे नंबर देखिए क्या बोला जाएगा, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बोलेगा। तो यानी अस्थायी सदस्य यानी किसे अस्थायी अध्यक्ष, तो आप लोग को इसका आंसर करने हैं और 100 नंबर का भी आप लोग को जवाब देने। देखिए कौन कौन जवाब दे पा रहा है, मैं आप लोग को देखना चाहता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं आप लोग को जो सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ नोट्स, उसके बाद ऑनलाइन टेस्ट कैसे देना है, देखिए सबसे पहले आप लोग पूरी तरीके से वीडियो को देख लीजिएगा, उसके बाद जाकर के ऑनलाइन टेस्ट दीजिएगा या फिर पीडीएफ लीजिएगा। सभी सब्जेक्ट का मैं एक बार बढ़िया तरीके से आप लोग को दिखाना चाहूँगा इस वीडियो में। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग गूगल में। तो यहाँ पर सबसे पहले गूगल में आना है, गूगल में आप लोगों को टाइप करना है B B P help dot com, उसके बाद सर्च कर देना है। देखिए पूरी तरीके से अगर लिख लीजिएगा ना इस तरीके से, देखिए आप लोगों को क्या लगेगा, BBP HELP ही गूगल में लिख दीजिएगा, इस तरीके से मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप लोगों को यहाँ पर पूरी तरीके से सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। देखिए सबसे पहले आपका History का दिया हुआ है, History का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दिया है, ठीक है। फिर नीचे करते जाएंगे, आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं नीचे करते जाना, आप यहाँ पर सब्जेक्ट नेम देख लीजिएगा और उसके बाद पढ़ना स्टार्ट कर दीजिएगा। अब मान लीजिए मुझे होम साइंस के पढ़ने हैं, तो होम साइंस के सामने में लिखा हुआ है यहाँ पर ऑब्जेक्टिव मॉडल पेपर, तो यहीं पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करके फिर यहाँ से खोल लेना है। खोल लेने के बाद अब यहाँ पर देखिए नीचे में कि यहाँ पर देखिए होम साइंस का आप लोगों को पांच मॉडल पेपर मिल जाता है। अब मान लीजिए मुझे एक मेरी फर्स्ट मॉडल पेपर को पढ़ना है, तो डाउनलोड के बटन में लिखा हुआ है यहाँ पर, तो डाउनलोड के क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आप लोग पूरी तरीके से पढ़ सकते हैं, ठीक है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। जब आप पढ़ लीजिएगा उसके बाद जब पढ़ लीजिएगा सारे यानी प्रश्नों को, फिर आप मान लीजिए दूसरा मॉडल पेपर को पढ़ना है तो आप क्या कीजिएगा, देखिए यहाँ पर लिखा आ जाएगा दूसरा मॉडल पेपर के लिए क्लिक करें, तो यहाँ पर क्लिक करना है। जब क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का इंटरफेस फिर से आ जाएगा दूसरा मॉडल पेपर के सामने, तो यहाँ पर आप लोग दूसरा मॉडल पेपर कर लीजिएगा, ठीक है, मैंने पढ़ लीजिएगा। तो देखिए अगर आप पढ़ लिया लिया हो जाएगा, अगर आप लोग का इस तरह का अगर ऐड वगैरह आएगा इंस्टॉल करने का, ठीक है, यहाँ पर अगर ऐड वगैरह आ जाएगा यानी इस तरह का, तो एक बार आप लोग क्लिक करके लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए आज का वीडियो इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।